अब तक मुझे ये कांग्रेस के लोगों ने 91 टाइम अलग अलग गालियां दी है.
आपको याद होगा कि 2019 में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मणिशंकर अय्यर ने पीएम Narendra Modi को नीच कह दिया था. इसके पहले वो पीएम मोदी को चाय वाला भी बोल चुके थे. राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि आम चुनाव में कांग्रेस को अय्यर के ऐसे बयानों का भारी खामियाजा उठाना पड़ा था. पीएम Narendra Modi पर ऐसे ही एक ताज़ा बयान दे दिया है ऐसा ही कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे ने. और अब विश्लेषक कह रहे हैं कि जिस कर्नाटक चुनाव में कांग्रेस को अपर एज था उस चुनाव में खरगे की वजह से पार्टी को अब नुकसान उठाना पड़ सकता है. इसकी वजह यह है कि बीजेपी ने इसे मुद्दा बना दिया है और लेटेस्ट रैली में पीएम मोदी ने कहा है कि कांग्रेस ने उन्हें अब तक इक्यानवे बार गाली दी है.
91 टाइम अलग अलग गालियां दी है.
दरअसल चुनावी तपिश में कई नेता काफी कुछ बोल जाते हैं और इस मामले में कोई भी नेता अपवाद नहीं है, खुद पीएम Narendra Modi भी नहीं और न ही राहुल गांधी. ऐसे में इस स्टोरी में बात करेंगे कि कर्नाटक के हीटेड कैंपेन में पीएम मोदी से लेकर कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी तक को लेकर क्या कुछ ऐसा कहा गया है जो हेल्दी नहीं है, और इस पर भी बात करेंगे कि ऐसे बयानों से पॉलिटिकल डिस्कोर्स का क्या होता है. फिर बात करेंगे कि राजनीति में बयानबाजी का क्या हाल हो गया है और इसका इम्पैक्ट क्या होता है. लेकिन सबसे पहले ऐसी ही स्टोरीज के लिए आप Uncut को फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा. वैसे कांग्रेस अध्यक्ष खरगे साहब फेस वैल्यू पर संयत नेता नजर आते हैं, लेकिन कर्नाटक चुनाव के पॉलिटिकल हीट में वो बोल गए कि पीएम मोदी जहरीले सांप जैसे हैं और उन्हें चखने से मौत हो जाएगी. उनके ऐसे बयान पर सवाल तो ये भी उठे कि सांप को चखता कौन है और मौत सांप चखने से नहीं बल्कि सांप काटने से होती है. लेकिन क्या खरगे जी का ये बयान कर्नाटक में कांग्रेस की पॉलिटिकल डेथ की वजह बन सकता है? इसके पीछे की वजह यह है कि पार्टी पहले भी इसका खामियाजा भुगत चुकी है. अय्यर के बयान इसके उदाहरण है. दरअसल आप अगली लाइन सुनकर मेरे ऊपर जैसा चाहे वैसा टैग लगा सकते हैं, लेकिन पीएम Narendra Modi जितनी पॉपुलैरिटी वाला नेता फिलहाल और कोई नहीं है. उनके सपोर्टर्स उनकी कही या उनके बारे में कही गई चीज़ों को बहुत पर्सनली लेते हैं. ऐसे में जब भी उन पर इस तरीके का कोई हमला होता है तो उनको नुकसान की जगह मोदी जी को फायदा होता है. इसके उदाहरण ऐसे भी हैं कि 2007 के गुजरात विधानसभा चुनाव में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने पीएम मोदी को मौत का सौदागर कह दिया था, तब वो गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे. इसे ट्विस्ट करते हुए पीएम मोदी ने मौत का नहीं बल्कि मत का सौदागर बना दिया, मत यानी वोट. और जब उस चुनाव के नतीजे आए तो मोदी की जीत हुई. हालांकि जहरीले बयान सिर्फ पीएम मोदी को लेकर नहीं दिए जाते, बल्कि बड़े से बड़े और छोटे से छोटे नेता इनका शिकार होते हैं. जैसे कि खरगे जी के लेवल के ही बयान को मैच करते हुए बीजेपी के एक सीनियर लीडर ने कर्नाटक में सोनिया गांधी को विषकन्या तक कह दिया. हालांकि खरगे ने पीएम मोदी पर दिए गए अपने बयान के लिए माफी मांग ली, लेकिन माना जा रहा है कि जो नुकसान होना था वो हो गया. हालांकि सोनिया गांधी को विषकन्या कहे जाने पर इस तरीके के नुकसान की कोई बात नहीं हो रही बीजेपी को। भले ही सोनिया गांधी आज के डेट में Narendra Modi से कम पॉपुलर हों, लेकिन बयान तो दोनों ही प्रॉब्लमेटिक है, ठीक नहीं।
वैसे एक जमाना था जब राजनीति में गरीबी हटाओ और जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी जैसे नारे होते थे. हल्के फुल्के नारों में जब तक सूरज चांद रहेगा इंदिरा तेरा नाम रहेगा और जब तक रहेगा समोसे में आलू तब तक रहेंगे बिहार में लालू जैसे नारे भी थे. नारे तो ऐसे भी थे कि इंदिरा हटाओ देश बचाओ, और ये भी नारा था कि बीड़ी में तंबाकू है कांग्रेस वाले डाकू हैं. अच्छा, अब की बार मोदी सरकार जैसे नारे को कोई कैसे भूल सकता है. ऐसे ही नारों के इर्द गिर्द नेताओं के भाषण घुमा करते थे और राजनीति जो उसमें टॉलरेंस की बात होती थी, टॉलरेटेड स्पीच की बात होती थी, जो कि अब धीरे धीरे गायब हो रही है. और जो स्टेटमेंट्स है, बयान, वो बेहद पर्सनल हो रहे हैं. जैसे कि राहुल गांधी ने पीएम मोदी को एक बार डंडे से मारने का बयान दे दिया था. 2014 के चुनाव में पीएम मोदी ने ए के फोर्टी सेवन राइफल, तब के रक्षा मंत्री ए के एंटनी और दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल को ए के फोर्टी नाइन बुलाया था और ये तीनों टर्म्स एक साथ इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के रेफरेंस से तीनों को भारत के लिए खतरा बता दिया था. इंटरेस्टिंग बात यह है कि उन्हीं ए के एंटनी के बेटे अब बीजेपी के नेता हैं. खैर, पीएम मोदी के अपने बयान तो हैं ही, लेकिन उनके अपने दावे के अनुसार कांग्रेस ने उन्हें इक्यानवे बार भला बुरा कहा है और पॉलिटिकल रैलीज में ऐसा भला बुरा कहा जाना आम सा हो गया है. ऐसे ही बयानों को लेकर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर और बीजेपी सांसद प्रवेश वर्मा के खिलाफ एफआईआर तक दर्ज करवाने का एक मामला सुप्रीम कोर्ट में है. अब बात यह है कि कांग्रेस के राहुल गांधी हों या खड़गे और बीजेपी के खुद पीएम मोदी हों या ठाकुर और वर्मा, चुनाव की सरगर्मी में जब ऐसी बयानबाजी होती है तो मुद्दे भटक जाते हैं. लोगों को याद नहीं रहता कि उन्हें किस बात पर वोट देना है. वोट गरीबी, महंगाई, बेरोजगारी, विकास जैसे मुद्दों पर देना है, सब्सिडी जैसे मुद्दे पर देना है, अपने सीएम और विधायकों या पीएम और सांसदों के चेहरे पर देना है, या मुद्दा भटकाने वाले ऐसे बयानों पर. ऊपर से सुप्रीम कोर्ट तक हेट स्पीच के मामले में देश के पहले पीएम नेहरू जी से लेकर पूर्व पीएम वाजपेयी जी तक का उदाहरण दे चुका है. वो जिस तरीके के भाषा और शैली का इस्तेमाल करते थे उसका असर ऐसा होता था कि लोग दूर दराज से उन्हें देखने और सुनने आते थे, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था. ऐसे में 10 तारीख को होने वाले कर्नाटक चुनाव और 13 को आने वाले इसके नतीजों के बाद इसका भी एनालिसिस ज़रूरी होगा कि मतलब जो वोटर्स है वो किस बात पर वोट कर रहे हैं और इस तरह के बयान का राजनीति को मतलब राजनीति पर क्या असर पड़ रहा है, किस डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं राजनीति को ऐसे बयान. जैसा भी होगा आपको बताएंगे 13 तारीख को. तब तक देखते रहिएगा Uncut. मेरा नाम है तरुण.